आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। उच्चतम न्यायालय की पांच न्यायाधीशों वाली संविधान पीठ आधार से जुड़े मामलों पर करेगी सुनवाई, जिसमें निजता का अधिकार भी शामिल। उच्चतम न्यायालय ने पेड न्यूज मामले में जनसंपर्क मंत्री नरोत्तम मिश्रा की याचिका दिल्ली उच्च न्यायालय को आज स्थानांतरित की। भोपाल और खजुराहो के बीच सीधी रेल सेवा कल से शुरू। रेल मंत्री सुरेश प्रभु वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। और मौसम केंद्र ने सतना, रीवा, दमोह, कटनी और सागर में भारी बारिश के चलते निचले हिस्से डूबने का अलर्ट जारी किया। अब समाचार विस्तार से। उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ आधार से जुड़े मामलों पर सुनवाई करेगी। इसमें निजता का अधिकार भी शामिल है। प्रधान न्यायाधीश जेएस जेएस खेहर की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा है कि विभिन्न जनकल्याणकारी योजनाओं के लिए आधार को अनिवार्य बनाने के सरकार के फैसले को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई के लिए अठारह और उन्नीस जुलाई को संविधान पीठ की बैठक होगी। याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश हुए अटार्नी जनरल के के वेणुगोपाल और वरिष्ठ अधिवक्ता श्याम दीवान की संविधान पीठ से इस मामले की जल्द सुनवाई का आग्रह किया था। उच्चतम न्यायालय ने पेड न्यूज मामले में चुनाव आयोग द्वारा अयोग्य ठहराए गए मंत्री नरोत्तम मिश्रा की याचिका दिल्ली उच्च न्यायालय को आज स्थानांतरित की। श्री मिश्रा ने आयोग द्वारा अयोग्य ठहराए जाने के मद्देनजर राष्ट्रपति चुनाव में उन्हें मतदान से रोकने के निर्णय को चुनौती दी है। मुख्य न्यायाधीश जगदीश सिंह खेहर और न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ की पीठ ने श्री मिश्रा और उनकी याचिका का विरोध कर रहे कांग्रेस नेता राजेन्द्र भारती के वकीलों, पूर्व अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी एवं कपिल सिब्बल से कहा है कि वो आज ही दिल्ली उच्च न्यायालय की कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश के समक्ष जाएं और उनसे पीठ के गठन का अनुरोध करें। शीर्ष अदालत ने दिल्ली उच्च न्यायालय को भी सलाह दी है कि वो कल से ही मामले की सुनवाई करें और राष्ट्रपति चुनाव से पहले अपना निर्णय दें। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शाजापुर जिले के शुजालपुर और अकोदिया में आज करोड़ों रुपए की लागत के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमिपूजन किया। अकोदिया में विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मेरा जीवन जनता और किसानों के लिए समर्पित है। उन्होंने कहा कि सरकार प्याज की तरह ही सोयाबीन की भी समर्थन मूल्य पर खरीदी करेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि कर्जमाफी की जगह सरकार किसानों को फसलों के वाजिब दाम दिलाएगी। प्रदेश कांग्रेस द्वारा आज सीधी जिले के चुरहट में किसान महापंचायत का आयोजन किया गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अरुण यादव, राज्य विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह, पूर्व केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया सहित पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने संबोधित किया। उन्होंने राज्य सरकार पर किसानों की उपेक्षा करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार किसानों का दमन करने पर उतारू है।
आवास और शहरी विकास मंत्री एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि पारदर्शिता और जवाबदेही सुशासन के लिए महत्वपूर्ण है। श्री नायडू आज नई दिल्ली में केन्द्रीय लोक निर्माण विभाग दिवस पर आयोजित समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि विभाग को मानक गति और कुशलता का मंत्र अपनाना चाहिए। श्री नायडू ने दिव्यांगों के लिए अनुकूल भवन निर्माण पर जोर दिया। प्रदेश में सभी शासकीय और अनुदान प्राप्त प्राथमिक और माध्यमिक शालाओं में नवगठित शाला प्रबंधन समितियों की पहली बैठक पन्द्रह जुलाई को होगी। इस संबंध में राज्य शिक्षा केन्द्र ने जिला कलेक्टर को निर्देश जारी किए हैं। प्रदेश में शिक्षा के कानून के अंतर्गत सभी प्राथमिक और माध्यमिक स्कूलों में बेहतर प्रबंधन और शैक्षिक गतिविधि के क्रियान्वयन के लिए शाला प्रबंधन समितियों का गठन किया है। ये समिति बच्चों के शाला नामांकन, नियमित उपस्थिति, गुणवत्ता युक्त शिक्षा और अधोसंरचना के कार्यों के साथ बच्चों के बहुआयामी विकास में महत्वपूर्ण योगदान देगी। वित्त मंत्री जयंत मलैया ने कहा है कि वस्तु और सेवा कर ने कश्मीर से कन्याकुमारी तक देश का आर्थिक रूप से एकीकरण किया है। जीएसटी देश की आजादी के बाद आर्थिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बदलाव है। इससे देश की तरक्की की रफ्तार को गति मिलेगी। श्री मलैया आज भोपाल के समन्वय भवन में जीएसटी जागरूकता कार्यशाला को संबोधित कर रहे थे। कार्यशाला में राजस्व मंत्री उमाशंकर गुप्ता और सहकारिता राज्य मंत्री विश्वास सारंग भी मौजूद थे। वित्त मंत्री ने कहा कि जीएसटी एक राष्ट्र, एक कर और एक बाजार के उद्देश्य से लागू किया गया है। प्रदेश में एक जुलाई से वाणिज्यिक कर विभाग की उनतीस चौकी समाप्त हो गई हैं। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNEWSBHOPAL पेज पर भी सुने जा सकते हैं। रेल प्रशासन द्वारा भोपाल खजुराहो के बीच एक नई रेलगाड़ी शुरू की जा रही है। रेल मंत्री सुरेश प्रभु कल दोपहर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस रेल सेवा को भोपाल से शुरू करेंगे। ये रेलगाड़ी शुक्रवार से खजुराहो और शनिवार से भोपाल से नियमित रूप से चलेगी। ये रेलगाड़ी विदिशा, गंजबासोदा, मंडी बामोरा, बीना ललितपुर, टीकमगढ़ और छतरपुर स्टेशनों पर रुकेगी। प्रदेश में किसानों के साथ धोखाधड़ी करने वाले खाद, बीज और दवा कंपनियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। कृषकों को उच्च गुणवत्ता की आदान उपलब्ध हो, इसके लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध है। इसलिए दवा, बीज और खाद के नमूने लिए जाएंगे। ये परीक्षण हेतु प्रयोगशाला में भेजे जाएंगे और अमानक नमूना पाए जाने पर संबंधित कंपनी पर कार्रवाई की जाएगी। Central sector scheme of scholarship के लिए रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन आवेदन एक जुलाई से शुरू हो गया है। आवेदन तीस सितंबर तक आमंत्रित किए जा रहे हैं। माध्यमिक शिक्षा मंडल की हायर सेकेंडरी बारहवीं की परीक्षा वर्ष 2017 में उत्तीर्ण टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल अंक हासिल करने वाले विद्यार्थी नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर आवेदन केवल ऑनलाइन भर सकेंगे। स्कॉलरशिप के लिए आधार नंबर होना जरूरी है। प्रदेश में शिशु मृत्यु दर कम करने के लिए लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण और महिला बाल विकास विभाग संयुक्त रूप से पन्द्रह जुलाई तक दस्तक अभियान चलाया जा रहा है।
अभियान में जीरो से पांच वर्ष तक के लगभग एक करोड़ बच्चों की सघन जांच एवं उपचार किया जा रहा है। दस्तक अभियान में जन्म से पांच वर्ष आयु तक के सभी बच्चों में खून की कमी की जांच, छह माह से पांच वर्ष तक के गंभीर कुपोषित बच्चों की पहचान, नौ महीने से पांच वर्ष तक के बच्चों को विटामिन ए का घोल और जन्मजात बीमारियों से ग्रसित बच्चों की पहचान कर निःशुल्क जांच उपचार किया जा रहा है। राज्य सड़क सुरक्षा क्रियान्वयन समिति की बैठक चौदह जुलाई को भोपाल में आयोजित की जाएगी। बैठक में स्कूल शिक्षा, ग्रामीण विकास, वित्त विभाग सहित अन्य विभागों के वरिष्ठ अधिकारी भाग लेंगे। प्रदेश के कुछ जिलों में मूसलाधार वर्षा होने से जनजीवन प्रभावित हो गया है। मौसम केन्द्र भोपाल ने पांच जिलों सतना, रीवा, दमोह, कटनी और सागर में भारी बारिश के चलते निचले हिस्से डूबने का अलर्ट जारी किया है। हमारे संवाददाता ने बताया कि कटनी में तीन दिन से लगातार हो रही बारिश के चलते निचले इलाकों में पानी भर गया है। प्रशासन डूब क्षेत्र में लगातार नजर बनाए हुए है। हमारी रीवा संवाददाता ने भी बताया कि जिले में मूसलाधार वर्षा के चलते निचले क्षेत्र में स्थित कई रिहायशी इलाकों में पानी घुस गया है। सतना में भी कई क्षेत्रों में बाढ़ जैसी स्थिति बन गई है। वहीं उमरिया और मंडला जिलों में भी रुक रुक कर वर्षा का दौर जारी है, जबकि धार और खंडवा जिलों में अभी तक औसत वर्षा हो चुकी है। मौसम केन्द्र ने सतना, पन्ना, सागर और दमोह में कई स्थानों पर भारी बारिश की संभावना जताई है। इसके अलावा टीकमगढ़, छतरपुर, रायसेन, विदिशा, नरसिंहपुर, जबलपुर, उमरिया, कटनी और रीवा में कई स्थानों पर गरज चमक के साथ वर्षा के आसार हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सतना जिले की पैंतीस छात्राएं शहडोल जिले के बाणसागर के हायर सेकेंडरी स्कूल में प्रवेश चाहती हैं। स्कूल प्रबंधन ने जब इन्हें दूसरे जिले का बताकर प्रवेश नहीं दिया तो इन छात्राओं ने शहडोल जिला प्रशासन से गुहार लगाई है। विश्व जनसंख्या दिवस पर विदिशा जिला अस्पताल में आयोजित कार्यक्रम के माध्यम से सीमित परिवार के महत्व और उपयोगिता को रेखांकित किया गया। उमरिया जिले में जनसंख्या स्थिरता माह का शुभारंभ स्थानीय विधायक ने जिला अस्पताल में किया। आगर मालवा में अमरनाथ यात्रियों पर हुए हमले को लेकर आज एनएसयूआई ने आतंकवाद का पुतला दहन कर इस हमले की कड़ी निंदा की। टीकमगढ़ में किसानों को इस बार फसल बीमा कराने से पहले अपना आधार कार्ड बनवाना जरूरी होगा। उप संचालक कृषि ने बताया है कि खरीफ सीजन के लिए ये व्यवस्था लागू की गई है। राजगढ़ में दो दिवसीय युवा उत्सव बाईस जुलाई से मनाया जाएगा। झाबुआ के ग्राम छपारी में लोक कल्याण शिविर आयोजित किया गया, जिसमें हितग्राहियों को शासन की योजनाएं बताई गईं। खंडवा में अब केले से कुपोषण दूर किया जाएगा। इसके लिए निमाड़ की चिन्हित आंगनबाड़ियों में बच्चों को नाश्ते में केले दिए जाएंगे। महिला एवं बाल विकास विभाग के प्रमुख सचिव ने आदेश जारी किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। उच्चतम न्यायालय की पांच न्यायाधीशों वाली संविधान पीठ आधार से जुड़े मामलों पर करेगी सुनवाई। इसमें निजता का अधिकार भी शामिल होगा।
उच्चतम न्यायालय ने पेड न्यूज मामले में जनसंपर्क मंत्री नरोत्तम मिश्रा की याचिका दिल्ली उच्च न्यायालय को आज स्थानांतरित की। भोपाल और खजुराहो के बीच सीधी रेल सेवा कल से शुरू होगी। रेल मंत्री सुरेश प्रभु वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। और मौसम केंद्र ने सतना, रीवा, दमोह, कटनी और सागर में भारी बारिश के चलते निचले हिस्से डूबने का अलर्ट जारी किया। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।